कृष्ण, द्रॉपदी और कर्ण के शरीर में थी ये समानता। जानिये तीनों के बीच का रहस्य, महाभारत में कुंती पुत्र युधिष्ठिर, अर्जुन और भीम एवं मादरी पुत्र, नकुल और सहदेव की पतनी द्रॉपदी थी। राजा दुपद की बेटी द्रॉपदी को पांचाली भी कहा जाता है। कुंती के एक और पुत्र कर्ण थे। कर्ण को कुंती ने विवाह पूर्व जन्म दिया था और एक नदी में बहा दिया था। अधिरत नामक एक रथी को कर्ण मिले और उन्होंने उसे पाला था। उस जानते हैं कि वह क्या समानता थी समानता। कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की मानस पेशियां मृदु परंतु युद्ध के समय विस्ता आरत हो जाती थी। इसलिए समान्यत। लड़कियों के समान दिखने वाला उनका लावन्यमय शरीर युद्ध के समय अत्यंत कठो देने लगता था। कहते हैं कि यही खासियत द्रौपदी और कर्ण के शरीर में भी थी। इसका मतलब यह कि ये तीनों लोग वक्त के साथ अपने शरीर को कोमल या कठोर्तम बना लेते थे। कृष्ण और द्रौपदी। भगवान श्री कृष्ण और द्रौपदी अच्छ श्रीकृष्ण द्वारा सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया गया। उस समय श्रीकृष्ण की अंगुली भी कट गई थी। अंगुली कटने पर श्रीकृष्ण का रक्त पहने लगा। तब द्रौपदी ने अपनी साड़ी भाड़कर श्रीकृष्ण की अंगु के समय उनकी साड़ी को इस पुन्य के बदले ब्याज सहित इतना बढ़ा कर लोटा दिया और उनकी लाज बच गई. द्रौपदी का मूल नाम कृष्णा था कर्ण और द्रौपदी. द्रौपदी स्वयमवर के समय एक अजीब घटना घटी. द्रौपदी के स्वयमवर में जर भी जल में देखकर. जरासंद को श्री कृष्ण ने अपनी चाल से प्रतियोगिता से हटा दिया. उसके साथ और राजा भी हट गए. तब कौरवों को सबसे पहले प्रतियोगिता में आमंतरित किया गया. सभी निशान चूप गए. कौरवों के असफल होने पर दुर्योध आदी के वचनों को सुनकर कर्ण ने लज्जित होकर धनुशबान रख दिया. अब अरजुन की बारी थी. अरजुन ने लक्ष भेद दिया. कहते हैं कि द्रौपदी कर्ण से विवाह करना चाहती थी. लेकिन जब उसे पता चला कि कर्ण तो सूत पुत्र है तो उसने अपन पारा पाया जा सके. बाद में सभी के दवाव के चलते उसने पांचों पांडवों को अपना पती मान लिया. कहते हैं कि बाद में जब द्रौपदी का चीरहरन हो रहा था, तो कर्ण ने चुप रहकर द्रौपदी से अपने अपमान का बदला लिया था. कर्ण और तो दूसरी ओर कर्ण कर्ण दुर्योधन के तो कृष्ण अर्जुन के दोस्त थे यदि युद्ध में कर्ण को असहाय स्थिती में देख कर नहीं मारा जाता तो अर्जुन की क्षमता नहीं थी कि वे कर्ण को मार देते कृष्ण की नीती के तहत ही कर्ण का विवाह द्रौपदी से होने से रोक दिया कृष्ण ने ही अपनी नीति से उनके कवच कुंडल हतियाए और इंद्र द्वारा दिया गया एक मात्र अचूक अमोग अस्त्र जो वह अर्जुन पर चलाना चाहता था वह घटोत कच पर चलवाया गया इस तरह हम देखते हैं कि युद्ध के पहले से ही कर्ण और कृष्ण के बीच चद में युद्ध चलता रहा था वो कृष्ण ही थे जिन्होंने एन वक्त पर नीति के तहत ही कर्ण को यह बताया था कि कुंती तुम्हारी मा है लेकिन युद्धिष्ठिर और अर्जुन को इस बात का घ्यात नहीं था कि कर्ण हमारा बड़ा भाई है